हरे कृष्णा, राधे राधे। तो देखिए मैं लडडू गोपाल लेने के लिए आई हूँ यहाँ पर और इनकी शॉप पर हम देखते हैं हमें किस तरीके के लडडू गोपाल मिलते हैं, कैसे पसंद आते हैं। तो देखिए इनकी दुकान पर पहले से ही लडडू गोपाल ये विराजमान हैं और बहुत ही सुंदर सुंदर कलेक्शन मिला मुझे यहाँ पर देखने के लिए। लडडू गोपाल के बहुत ही सुंदर सुंदर सिंहासन हैं, बेड हैं, चारपाई हैं और ये ड्रेसेस हैं, काफ़ी अच्छी ज्वेलरी भी है इनके पास। तो चलिए हम लडडू गोपाल देख लेते हैं, जो हमें पसंद आते हैं वही हम लेकर के जाएंगे और कितने नंबर के, किस साइज़ के हमें पसंद आते हैं। तो चलिए देखिए हमें इन्होंने कुछ लडडू गोपाल दिखाए हैं। मैं ये लडडू गोपाल किसी को देने के लिए लेने लेने के लिए आई हुई हूँ यहाँ पर। मुझे कौन से लाला पसंद आते हैं तो देखिए हमने जो भी लाला लिए हैं वो बहुत ही प्यारे लगे, बहुत ही सुंदर लाला हैं इनकी दुकान पर। सारे ही लाला बहुत ही सुंदर हैं, इन पर से तो नज़र ही नहीं हट रही है। जो आप देख रहे हो पहले ऊपर वो बड़े लाला हैं और उसके बाद फिर उससे छोटे लाला रखे हुए हैं और भी बाकी की सारी चीज़ें इनके यहाँ पीतल की, तांबे की, स्टील की सारे पूजा से रिलेटेड मूर्तियाँ मिलती हैं और पूजा की ही आइटम मिलते हैं इनके यहाँ। कई बार से मैंने इन्हीं के यहाँ से लडडू गोपाल लिए हैं। किसी को अगर मैं देती हूँ तो इन्हीं के यहाँ से लडडू गोपाल लेकर के आती हूँ। तो देखिए हमने लडडू गोपाल पसंद कर लिए हैं और घर पे पहुंचकर आपको दिखाते हैं हमने कौन से वाले लाला चॉइस किए हैं और कौन से लाला लेकर के आए हैं। तो जिसको भी देने हैं और भी बहुत सारी चीज़ें मैंने ली हैं लडडू गोपाल की, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए इनकी स्माइल कितनी प्यारी है, बहुत ही सुंदर लगे मुझे ये लाला। तो घर पे पहुंचकर आपको सारी चीज़ें दिखाते हैं। तो हम आ चुके हैं घर पे। तो देखिए ये एक बैजंती माला है, तुलसी की माला है, ये मैंने लडडू गोपाल के लिए ली है। मेरे पास जो लडडू गोपाल हैं सात नंबर की, उनके लिए मैंने ली है। और देखिए और दिखाती हूँ, मैंने ये लडडू गोपाल के लिए एक गिलास लिया है पीतल का। और मैं और भी बहुत सारी चीज़ें ली हैं मैंने लडडू गोपाल की। मैं एक साथ चीज़ें नहीं लेती हूँ, थोड़ा-थोड़ा ही करके मैं लडडू गोपाल के लिए लेती हूँ। तो मैंने ये वाले लाला चॉइस किए हैं, पसंद मुझे यही लाला आए हैं। तो दो गिलास लेकर के आई हूँ मैं और एक लडडू गोपाल की दो बंसी लेकर के आई हूँ। तो एक ये दूसरे लाला के लिए और कुछ सामान मैं अपने लाला के लिए लेकर के आई हूँ। तो और आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को हमारे लडडू गोपाल कैसे लगे। एक बार राधे राधे कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। तो देखिए मैं एक प्लेट लेकर के आई हूँ, जैसे भोग लगाने के लिए या फिर दीपक रखना चाहो इसके ऊपर आप दीपक रख सकते हो। और मैं एक स्टील की परात है वो लेकर के आई हूँ लडडू गोपाल को स्नान कराने के लिए। तो जैसे मेरे पास वो जो एक बर्तन है जिसमें मैं स्नान कराती हूँ वो ज़्यादा बड़ा है, क्योंकि वीडियो बनाने के चक्कर में वो पूरा जगह कवर कर लेता है, तो इसलिए मैं ये परात लेकर के आई हूँ लडडू गोपाल को स्नान कराने के लिए। ये गिलास है, पीतल की दो कटोरियाँ हैं।
भोग लगाने के लिए लेने के बर्तन लेके आई हूँ और एक ये चम्मच है और एक ये प्लेट है। तो ये बर्तन मैंने बाद में ख़रीदे थे, पहला, पहले जो सामान था वो मैंने आपको दिखाई दिया था, जो पहले लिया था। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को हमारे लड्डू गोपाल का सामान कैसा लगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा राधे राधे, जय श्री कृष्णा।